तो गाइस बहुत सारी लिक्स और रिमर्स के बाद वेई ने कर दिया है अपना वेई P20 और P20 Pro स्मार्टफोन को लांच इन पैरिज और गाइस दोनो डिवाइस का लुक बहुत ही आसम है बहुत ही एट्राक्टिब लगता है ये दोनो डिवाइस P20 और P20 Pro और इन दोनो डिवाइस में हमें देखने को मिलता है आईफोन 10 लाइक नॉच जिसका बज़र से ये दिवाइस बहुत ही एक्ट्राक्टिब लगता है और गाइस एक खास बात ये है कि हुए P20 Pro में हमें देखने को मिलता है त्रिपल कैमरा सेटप अंदर रिया पैनल तो आज ये वीडियो देखते रही है मैं आज बोलने बाला हूँ P20 और P20 Pro के बारे में तो देखते रही है तो विदार दोस्टिंग अने मुद टाइम लाइक कर दिजिए इस वीडियो को और लेट्स गेट स्टार्टेट तो गाइस सबसे पहले बात करते है हूऊ P20 के बारे में तो गाइस ये डिफाइस बहुत कमाल का लगता है बहुत ही अट्राक्टिव है ये हूँ P20 और गाइस इसद्वाइस की फ्रॉंट में हमें देखने की एक नॉट और पिछे की तरह देखने को मिलता है डूल केमरा से फ्रॉंट केमेरा और कुछ सेंसर्स बात कर रेकर हुए ही P20 की डिस्प्ले साइश की तो इस डिवास में देखने हुए ही 5.8 इंच का एक PHD Plus डिस्प्ले जोकी है एक LCD डिस्प्ले तो अब बात करते है इस डिवास की प्रोसेसर की बारे में इस device में कॉन सा प्रोसेजर है उसके बारे में तो इस device में हमें देखने को मिलता है हुए एक खुद का किरी 970 का chipset जिसका 4 core है 2.4 GHz का और बाकी 4 है 1.8 GHz का और यह है एक octa core CPU और गाइस इस device में हमें देखने को मिलता है Mali का G72 MP12 का GPU जो की बहुत ही अच्छा है बात कर अगर RAM और storage variant की तो इस device में हमें देखने को मिलता है 4 GB का RAM variant और 128 GB का internal storage और गाइस इस device में हमें कोई memory का slot नहीं देखने को मिलता है और गाइस इस बार Huawei फोकस किया है अपने camera में and Huawei P20 doesn't disappoint Yet again Huawei has partnered with Leica to work on the cameras and combine it with AI to take better pictures बात कर अगर rear camera की sensors की तो इस device में हमें देखने को मिलता है dual camera setup और जो 20 MB का sensor है वो है F1.6 का aperture और वो है एक monochrome sensor और साथी साथ हमें secondary camera देखने में मिलता है 12 MB का जो की है 1.8 का aperture और यह है एक RGB sensor और guys honestly there are tons of new features bundled with the camera इस device में हमें ultra snapshot एक feature मिलता है जिसे काम में लेकर हम एक picture क्लिक कर पाएंगे 0.3 seconds में जो की बहुत ही awesome एक feature है 4D predictive focus हमें इस device में मिलता है 4D predictive focus feature हमें इस device में मिलता है fast moving object की तुरंथ picture क्लिक करने के लिए और एक interesting चीज है कि इस device से हम 960 fps super slow motion video record कर पाएंगे जो की बहुत ही अच्छा एक feature है और guys there is AI image civilization जिसे काम में लेकर हम blur shift low light pictures क्लिक कर पाएंगे और इस device में portrait picture क्लिक करने के लिए भी AI काम करता है जिसे काम में लेकर हम बहुत अच्छे अच्छे portrait mode portrait picture क्लिक कर पाएंगे तो guys overall 102 और guys यह score है Galaxy S9 Pixel 2 iPhone 10 से भी ज्यादा जास्ट सोचो guys बहुत इंप्रूफ camera हमें देखने को मिलता है way P20 में और बात कर अगर battery का पस्ती के तो इस device में हमें देखने को मिलता है 3,400 mAh का battery capacity साथ हमें साथ हमें सी है super immigrants first charging technology इस device में और guys यह device sting emui 8.1 based android oreo यह device हमęं बिलता है android oreo के साथ लेकिं guys इस device में हमें कोई 3.5 mm jack नहीं देखने को मिलता है कोई 3.5 mm headphone jack हमें नहीं देखना हमें वेपी 20 में लेकिन इवेज भी टाइप सी पोर हमें देखने को मिलता है इस डिवाइस में आईपी 53 का रेटिंग हमें देखने को मिलता है इस डिवाइस में और फ्रांट फेसिंग प्राइज इंडिया में हो लगभग 55,000 के नीचे तो गैस आप बात करते हुए ही P20 Pro के बार में तो गैस इस डिवाइस का भी लुक बहुत ही ऑसम है इस डिवाइस में भी हमें आइफोन 10 लाइक नॉच देखने को मिलता है यह डिवाइस भी है ग्लैस बैक पैनल की और मेटल मेटलिक फ्रेम का तो गैस अबहरा लुक तो इन दोनों डिवाइस का हुए P20 और P20 Pro का दोनों ही बहुत ही ऑसम है और ट्रैक बहुत ही एट्राक्टिव है और गैस रियर पैनल में इस डिवाइस में हमें देखने को मिलता है त्रिपल कैमेरा सेटप जो की भर्टिकली प्ल इस डिवाइस में हमें देखने को मिलता है शिक्स पॉैंट फोलाऊ इच की लित सब्सक्राइब और यह एक आयम दिसपले और गैस यह दिवाइस हुए P20 प्रों रियाली एक प्रो डिवाइस है इस डिवाइस में देखने को मिलता हैل ओछ रॉरेंट प्रेन प्रेंच मुं मिलता है 6GB RAM के साथ और 128GB इंटर्नल स्टोरेज के साथ और यह डिवाइस का है कैमेरा में फोकस कैमेरा पर ही में फोकस कर रहा है हुई P20 Pro और P20 में हुई इने और इस डिवेशन हमें देखने को मिलता है triple camera setup जो की बहुत ही awesome है बात कर अगर sensors की तो हमें देखने को मिलता है 40MP RGB sensor 8MP telephoto lens जो की एक साथ है और उसके नीचे हमें देखने को मिलता है 20MP का एक monochrome sensor और गैस जो telephoto lens है 8MP उससे हम कर पाएंगे 3x optical zoom और 5x hybrid zoom और गैस Huawei uses a technology called light fusion for capturing image with the 40MP sensor what the sensor does is combine capture data from 4 different pixels into one the result is sharper brighter and more detailed photos और गैस Huawei P20 Pro में भी हमें AI feature देखने को मिलता है जिससे काम लेकर हम बहुत ही अच्छा अच्छा pictures की कर पाएंगे जो की हम देखे P20 में भी और गैस बात कर अगर इस device की DxO mark की तो इस device का जो photos में DxO mark है वो बहुत ही high है बहुत ही सबसे ज्यादा है उसका DxO mark point तो photos में इसका DxO mark है 114 point और गैस वीडियोस में है 98 points तो गैस overall इसका point है 109 और गैस इस device में देखने को मिलता है IP67 का rating और इस device में भी हमें कोई 3.5mm headphone jack नहीं देखने को मिलता है लेकिन गैस हमें देखने को मिलता है इस device में USB type C port नो micro USB port हमें इस device में कोई micro USB port नहीं देखने को मिलता है और गैस इस device में NFC Bluetooth version 4.2 देखने को मिलता है और गैस इस device भी Paris में हो चुका है launch और इसका वहाँ पर price है 899 euro और गैस हम आशा कर सकते कि यह device हमें बहुत ही जल्द इंडिया में मिलेगा एप्रिल में या फिर में में और इसका pricing हम आशा कर सकते कि लगभग यह device हमें मिलेगा 73,000 की pricing range में और गैस इन दोनों device की box में हमें देखने को मिलता है smartphone itself USB-C headphone, charging adapter, USB Type-C cable, protective case भी हमें इस device इन बॉक्स में देखने को मिलता है और देखने को मिलता है एक dongle जो ही है USB-C to 3.5 mm और गैस DxOMark की point के हिसाब से इन दोनों का camera बहुत ही अच्छा है देन दे Galaxy S9, iPhone 10, Huawei Mate 10 Pro और Pixel 2 तो guys camera तो इन device का बहुत ही अच्छा है according to the DxOMark point तो guys आप मुझे बताना नीचे comment section में की इस specification देखकर ये device देखकर आपको कैसा लगा है तो बस इतना ही इस वीडियो में आशार रखते हैं कि आपको ये वीडियो पसंदाया होगा वीडियो पसंदाया होगा वीडियो करजी लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मद भूलना तो गैस फिलाल को लिए इतना ही मेरा नहीं सब्सक्राइब को तर मैं मिल्भाव आपसे करने ये एक सैटिंग वीडियो में तब तक लिए जाए हिंद पंदे मात